Welcome all of you to this live weekly mastermind class. मैं आप सब लोगों का स्वागत करता हूं आज के इस वीकली गेट टुगेदर में। और आज का हमारा टॉपिक एक खास किस्म के prayer, एक खास किस्म की थेरेपी से है और उसका नाम है Ho'oponopono prayer. Okay, so Ho'oponopono prayer जो है ये हवाई आइलैंड में वहां के जो एब ओरिजिन्स है उनके द्वारा प्रैक्टिस करते हुए उनके एक एंसेंट थेरेपी है जिसको prayer के रूप में यूज करते हैं। और इससे हमारे अंदर की जो भी ब्लॉकेजेस है, आपकी लाइफ में जो भी बाधाएं आ रही है, जो भी रुकावटें आ रही है, जो भी बीमारियां हो रही है, उनको ठीक करने में इससे मदद मिलती है। और ये बड़ा सिंपल है, फोर फ्रेजेस हैं, चार सेंटेंस है और उसी को लेकर ये सारा सिस्टम काम करता है। और इससे बहुत सारे लोगों ने अपने कई सारे रोगों को ठीक किया है, कई सारे लोगों की लाइफ में रिलेशनशिप खराब था उसको ठीक किया है, और बहुत सारे लोगों ने अपनी लाइफ में प्रॉस्पेरिटी भी अट्रैक्ट किया है सिर्फ और सिर्फ इन्हीं फोर फ्रेजेस से जो ऐसे है। ओके, इसमें फोर फ्रेजेस है और इसमें पहला फ्रेज है I am sorry. ये बहुत ही पावरफुल एक फ्रेज है और ये एक्चुअली एक अंडरस्टैंडिंग है, आपके अपने आप से कहना है कि मैं एक्चुअली जिम्मेदारी ले रहा हूं कि ये जो मेरे साथ हो रहा है, चाहे वो आपके health से रिलेटेड है, चाहे वो रिलेशनशिप से रिलेटेड है, या फिर आपकी जो फाइनेंशियल कंडीशन खराब है जिसको हम ठीक करना चाहते हैं, उसके लिए आप खुद को बोल रहे हो और उस पर्टिकुलर एनर्जी से आप फ्रीक्वेंसी जो है जिससे हम मैनिफेस्ट करते हैं उसको बोल रहे हैं कि जो फ्रीक्वेंसी आप तक नहीं पहुंची उसको बोल रहे हैं I am sorry, मैं मानता हूं, मैं मानता हूं मुझसे गलती हुई है, ये मैं पूरा रिस्पॉन्सिबिलिटी ले रहा हूं कि मुझसे गलती हुई है। अगर आपका health खराब है तो आप बोल रहे हो कि सॉरी, ये जो बॉडी है, बॉडी को बोल रहे हो कि सॉरी मैंने तुम्हारा ध्यान नहीं रखा, मैं इसकी पूरी जिम्मेदारी लेता हूं। अब ये जिम्मेदारी लेने के बाद आपकी छुट्टी नहीं हो रही है। जिम्मेदारी लेने का मतलब है कि आपको पता है कि आप क्या-क्या गलत खा रहे हो, आपको पता है कि क्या आप गलत रहन सहन कर रहे हो, आपको पता है कि आप किस तरीके का व्यवहार गलत कर रहे हो जिससे आपका बॉडी बीमार पड़ने लगा है। ये जिम्मेदारी सिर्फ एक सेंटेंस में बहुत बड़ी जिम्मेदारी आपकी हो रही है और आप बोल रहे हो कि yes I take responsibility and I am sorry, ये खुद से बोल रहे हो और सामने जिसके लिए आप, जिसके साथ आपका ये थेरेपी चल रहा है, ये prayer चल रहा है, उसको बोल रहे हो। जैसे अभी मैंने बॉडी को बोला कि मेरा बॉडी जो बीमार है, मैं मानता हूं कि मेरी गलती है, I am sorry. Now अब मैं बॉडी से फिर बोलूंगा प्लीज फॉरगिव मी, मुझे माफ करो। पहले मैंने अपनी गलती मानी, अब दूसरी बार में मैं उनसे बोल रहा हूं कि मुझे माफ करो क्योंकि मुझे पता है कि मैंने गलती की है और मैं वादा करता हूं कि अब ये गलती नहीं दोहराऊंगा, अब मैं बेटर करूंगा, कुछ अच्छा करूंगा, आपका ध्यान रखूंगा।
एंड देन फिर उसके जो भी उस बॉडी ने आपके लिए किया हुआ है, जो बॉडी आपको पिछले तीस, चालीस, पचास, साठ, सत्तर सालों से ढो रहा है, क्योंकि ये जो आप बोल रहे हो ना, ये एक्चुअली आत्मा है, जो आत्मा बोल रहा है। ये I am sorry किसने बोला? ये आत्मा ने बोला। किसको बोला? अपने ही बॉडी को, क्योंकि हम तो आत्मा है। मैं डॉक्टर पूरन नहीं हूं, मैं तो आत्मा हूं। डॉक्टर पूरन तो इस बॉडी का नाम है और उस आत्मा की जिम्मेदारी है कि इस बॉडी को सही रखो, क्योंकि मैं जो बोल रहा हूं, मैं तो आत्मा हूं। ये, ये मैं हूं, ऐसा नहीं बोलूंगा कि ये बॉडी मैं हूं। मैं अपने, अपने आप को अगर आईने में देखूंगा तो आईने में देखकर ये थोड़ी बोलूंगा मैं ये बॉडी हूं, ये मैं, ये मैं ये हाथ हूं, ये मैं आंख हूं। कोई नहीं बोलता, बोलता ये मेरी आंखें हैं, ये मेरा हाथ है, ये मेरा बॉडी है। तो बॉडी मेरा है बोलने वाला कौन है? आत्मा है। तो सबसे पहले ये जो I am sorry जब बोला ना, ये आत्मबोध हो रहा है कि मैं खुद कह रहा हूं कि ये जो मेरी बॉडी है इसकी देखभाल मैंने नहीं की, इसलिए जिम्मेदारी ले रहा हूं, I am sorry. फिर बॉडी को बोल रहा हूं प्लीज फॉरगिव मी, तुम्हारा ध्यान नहीं रखा। अब बॉडी को थैंक यू बोलना है। क्या बोलना है? थैंक यू वेरी मच, इतने सालों से मेरे लिए काम कर रहे हो। अभी जितने लोग भी यहाँ बैठे हुए हैं, एटलीस्ट अपना पूरा बॉडी आपके साथ है, कोई हाथ नहीं कटा है, कुछ पैर नहीं इधर उधर गया है, आपके बॉडी का हर अंग आपके साथ है और सब बखूबी काम कर रहा है, बखूबी कर रहा है। बस हम लोग इतने थैंकलेस होते हैं कि कभी उसके लिए थैंक यू नहीं सोचते, कभी ऊपर वाले को थैंक यू नहीं बोलते कि इतना इतना बढ़िया बॉडी दे रखा है आपको। हाँ, उसमें कुछ बीमारी हो सकती है, कुछ तकलीफ हो सकती है, कोई बात नहीं, ठीक हो जाएगा, लेकिन हमें उस चीज के लिए थैंक यू बोलना है, ठीक है। जो बीमार है उसके लिए नहीं, लेकिन जो ऑलरेडी आपके पास उस बॉडी में आपको दिया, इस बॉडी से आपने क्या क्या किया इस लाइफ में, उसके लिए थैंक यू बोलो। आप अभी भी जिंदा हो, उसके लिए थैंक यू बोलो। और फिर बोलो आई love यू। ये चार फ्रेजेस, चार अलग अलग इमोशन है, ओके। और ये इमोशन ही आपकी हीलिंग शुरू करता है। इसीलिए अपनी हीलिंग को अगर आपको चाहिए तो ये इमोशन आपके साथ होना चाहिए। इसीलिए मैं ये आपके रेकी एंड माइंड पावर के कोर्स में इंटीग्रेट कर चुका हूं। मैंने आपको फॉरगिवनेस के लिए कहा है, ठीक है, मैंने कहा है कि आपको थैंक यू भी बोलना है, ग्रेटिट्यूड भी है। और चूंकि आप हीलिंग करते हैं तो वो सेल्फ love आता है, आप अपने आप से प्यार करने लगते हो, आप दूसरों को प्यार देने लगते हो, तो ये ऑलरेडी इंटीग्रेटेड है। बस मैंने आपको अलग तरीके से कि ये Ho'oponopono है वो समझा रहा हूं। लेकिन इस चीज को हम अलग-अलग चीजों के लिए कस्टमाइज करके इससे हम बहुत सारी हीलिंग कर सकते हैं, मैनिफेस्टेशंस भी कर सकते हैं, राइट, ठीक है। सो मेनली हम लोग इसको क्या क्या के लिए करेंगे? फॉर एग्जाम्पल, फॉर एग्जाम्पल हम लोग यहाँ पे अपने माइंड के लिए करते हैं। सबसे पहले क्या है माइंड हमारा? माइंड हमारे काबू में नहीं है। फॉर एग्जाम्पल जो आरएमपी स्टूडेंट्स नहीं है, जो बहुत ज्यादा प्रैक्टिस नहीं कर रहे हैं, माइंड काबू में नहीं है, नेगेटिविटी बहुत आ रही है। फॉर एग्जाम्पल जो नए स्टूडेंट्स है, तो हम क्या बोलेंगे, माइंड में तो बहुत नेगेटिविटी है, बहुत सारा एंजाइटी है, डिप्रेशन है, ओसीडी है, नेगेटिव माइंड है, बहुत ही खराब है, गंदे गंदे ख्याल आ रहे हैं, ये हम बोल रहे हैं।
लेकिन माइंड, माइंड को अगर हम ऐसे ही बोलते रहें तो वो और ज्यादा खराब करता है और ज्यादा नेगेटिविटी लाता है, ठीक है। लाइक अट्रैक्ट्स लाइक। इसीलिए हमारा काम है कि जो भी नेगेटिविटी हमारे माइंड में चल रही है उसे वहीं पे स्टॉप कर दो, थोड़ी देर पॉज ले लो और अब हम इस prayer को करेंगे, ठीक है। तो सभी लोग आराम से बैठें और अपने माइंड के लिए एक छोटा सा prayer थोड़ी थोड़ी देर करेंगे, बहुत ज्यादा नहीं, ठीक है। मैं यहाँ पे बोलता रहूंगा, आप मन ही मन अपने उसको रिपीट कर सकते हो। सीधा बैठ जाइए, हाथ जोड़ लीजिए, ठीक है, आराम से हाथ जोड़ के बैठ जाइए, आंख बंद कर लीजिए, ओके। सोचिए कि आप भगवान के सामने बैठे हो और अपने माइंड के लिए आप कुछ अच्छा कर रहे हो। बोलो कि ये मेरा माइंड है, राइट। तो आंख बंद करके आपने बोलना है डियर माइंड, अपने माइंड को एड्रेस कर रहे हो, dear mind I am sorry, I am sorry, please forgive me, thank you, I love you. इसी को हम रिपीट करते रहेंगे। Dear mind I am sorry, please forgive me, thank you, I love you. दिल से बोलना है, पूरा इमोशन के साथ। Dear mind I am sorry, please forgive me, thank you, I love you. Dear mind I am sorry, please forgive me, thank you, I love you. Dear mind I am sorry, please forgive me, thank you, I love you. Dear mind I am sorry, please forgive me, thank you, I love you. Dear mind I am sorry, please forgive me, thank you, I love you. Dear mind I am sorry, please forgive me, thank you, I love you. अब इस चीज को करते हुए आपने अपने माइंड को पॉजिटिव बना रहे हो आप, ठीक है। आंख खोल सकते हो, हाथ नीचे कर लो। इससे क्या कर रहे हैं हम लोग, एक तो हमने पॉज ले लिया क्योंकि नेगेटिविटी ज्यादा थी, उसके बाद हम मान रहे हैं कि हमारे माइंड में नेगेटिविटी हमारी ही वजह से आ रही है, तो आप उसे रिस्पॉन्सिबिलिटी को मानो, फॉरगिवनेस मांग लिया, थैंक यू बोल दिया, आई लव यू। अब आप अपने माइंड को कहीं पॉजिटिव में शिफ्ट करो, कुछ पॉजिटिव देखो, कुछ पॉजिटिव पढ़ो, कुछ पॉजिटिव करो, तो आपका माइंड थोड़ा थोड़ा शिफ्ट होगा और इस prayer की वजह से आपको वो पॉजिटिविटी दिखने लगेगी या पॉजिटिविटी अट्रैक्ट करने लगोगे और माइंड को पॉजिटिव फीड मिलने लगेगा, ओके। और इसको आप कभी भी कर सकते हो, जब भी आपका माइंड नेगेटिव हो, आप आराम से बैठकर, हाथ जोड़ना जरूरी नहीं है, आप आराम से बैठकर ऐसे ही आंख बंद करके ऐसे मन ही मन चैंट कर सकते हो। अपने कमरे में हो तो मुंह से ऐसे बोलते हुए चैंट कर सकते हो, ठीक है। अब देखते हैं आपके बॉडी में कहीं पे भी प्रॉब्लम है, किसी का हार्ट में प्रॉब्लम है, किसी का लिवर में प्रॉब्लम है, किसी का घुटने में प्रॉब्लम है, कुछ ना कुछ हो सकता है। तो हम अभी फिलहाल एज ए बॉडी, पूरा एज ए बॉडी ले रहा हूं जनरल, लेकिन आप चाहें तो स्पेसिफिकली बोल सकते हो, my heart, my lungs, my liver, my knees, कुछ भी जो आपको लगे, माई किडनीज, जो आपको लगे, ठीक है, माई बैक, ऐसा करके बोल सकते हो। लेकिन अभी हम लोग क्या करेंगे, जनरलाइज करके पूरी बॉडी को, क्योंकि एज ए होल हम देख रहे हैं। तो फिर से हम आंख बंद करेंगे, हाथ जोड़ेंगे और इस बार बॉडी से जो भी आपकी बीमारी है उसको याद कीजिए और बोलिए, dear body, I am sorry, please forgive me, thank you, I love you. My body, I am sorry, please forgive me, thank you, I love you. My body, I am sorry, please forgive me, thank you, I love you. Dear body, I am sorry, please forgive me, thank you, I love you. Dear body, I am sorry, please forgive me, thank you, I love you. Dear body, I am sorry, please forgive me, thank you, I love you. Dear body, I am sorry, please forgive me, thank you, I love you. Dear body, I am sorry, please forgive me, thank you, I love you. आप खोल सकते हैं। ये मैंने सिर्फ अभी थोड़ी देर के लिए कराया, आप चाहे जितनी देर तक करना चाहें करें, आपका मर्जी। कम से कम एक मिनट से लेकर पांच मिनट करें, ये कभी भी कर सकते हो और इसके लिए कोई टाइमिंग नहीं, खाने से पहले, खाने के बाद, नहाने से पहले, नहाने के बाद, कभी भी कर लो। ये सिर्फ और सिर्फ आपके और आपके बॉडी से कम्युनिकेशन चल रहा है, ये आपके और आपके माइंड से कम्युनिकेशन चल रहा है, राइट। और अगर आपको, अगर आपको अपने रिलेशनशिप से, रिलेशनशिप में आपको कुछ यू नो बेटर करना है, फॉर एग्जाम्पल आपके अपने हस्बैंड के साथ, आपकी वाइफ के साथ, अपने बेटे के साथ, अपनी बेटी के साथ, जिसके साथ भी अच्छा करना है, आप उसका नाम लेना। मैं फिलहाल वाइफ लेके कर रहा हूं, मैं अपनी वाइफ के साथ अच्छा रिलेशनशिप मेंटेन करना चाहता हूं, तो मैं वाइफ बोलूंगा, आप जो चाहे बोल सकते हैं जिसके साथ आपको रिलेशन, आप अपने मदर इन लॉ बोल सकते हो, एक्स वाई जी बोल सकते हो, ठीक है। तो मैं वाइफ लेके कर रहा हूँ जस्ट फॉर डेमोन्स्ट्रेशन, ठीक है। और आप अकॉर्डिंगली नाम लीजिएगा, आराम से सीधा बैठ जाइए और हाथ जोड़ लीजिए, राइट। अपने डियर के बाद आपको जो सही लगे उसके साथ रिलेशनशिप, ठीक है। नाइन, आंख बंद कर लीजिए, याद कीजिए उनके, उनके साथ बात करते हुए, उनके साथ आप जो भी काम करते हो उनके साथ अपने आप को देखें और फिर बोलें, dear wife, I am sorry, please forgive me, thank you, I love you. Dear wife, I am sorry, please forgive me, Thank you, I love you. Dear wife, I am sorry, please forgive me, thank you, I love you. Dear wife, I am sorry, please forgive me, thank you, I love you. Dear wife, I am sorry, please forgive me, thank you, I love you. Dear wife, I am sorry, please forgive me, thank you, I love you. Dear wife, I am sorry, please forgive me, thank you, I love you. आँख खोल लीजिए, हाथ नीचे। अब ये हमने अपने रिलेशनशिप के लिए किया, ठीक है, और ये हर चीज के लिए किया जा सकता है। मैं सिर्फ आपको थोड़ा डेमो दे रहा हूँ, अलग-अलग एस्पेक्ट के बारे में बात कर रहे हैं, ठीक है। और एक और एस्पेक्ट होता है आपकी लाइफ में, वह है मनी एस्पेक्ट। पैसे की कमी है, पैसे फंसे हुए हैं, कर्जा ज्यादा हो गया, कमी महसूस होती है, स्केर्सिटी लगता है, तो पैसे से आपका नाता अच्छा नहीं है, आपके रिलेशनशिप मनी के साथ अच्छा नहीं है। आपके साथ जब रिलेशनशिप मनी के साथ अच्छा नहीं है तो मनी आपके पास रहना ही नहीं चाहेंगे, इनफैक्ट आपके पास आना ही नहीं चाहेंगे। इसीलिए ये प्रे हम मनी के लिए करेंगे, ठीक है, कि मनी से रिलेटेड आपके मन में कोई गलत भाव हो, ठीक है, आपने कुछ मनी से रिलेटेड कुछ ब्लंडर, कुछ गलतियां की हो, ठीक है, उसके लिए आपको करना है। और आपने मनी को टेक इट ग्रांटेड लेकर उसे कभी ग्रैटिट्यूड नहीं किया, कभी आपने उसे प्यार नहीं किया, अजीब लगेगा, मनी आई लव यू, पैसा मैं तुमसे प्यार करता हूं। अरे ये तो बोलेंगे कैसी बात कर रहे हैं, पैसे से प्यार, पैसे की बात ये क्यों करते हैं, ऐसा बोलते हैं। मैं बोलता हूं कि घर में, आपके घर में अब से लेकर अगले जनरेशन, उसके जनरेशन तक ये हमेशा एक परंपरा बनाओ कि मनी को भी अपने फैमिली मेंबर जैसा मानो, मनी को भी अपने जीवन का हिस्सा मानो और उसको भी प्यार देता है, उसको भी थैंक यू बोलना है और उसको बोलो कि I love money, money loves me. तो वो लविंग रिलेशनशिप अगर नहीं होगा, पैसा आपके पास आएगा ही नहीं। आप हमेशा पैसे को ले, जैसे ही पैसे की बात करते हैं आप बोलते हैं अरे पैसे की क्यों बात करनी है, हमेशा करनी चाहिए। घर में पैसे का बात होना चाहिए, पैसे की सही एनर्जी पता होना चाहिए, पैसे को बढ़ाने का पूरा आपके पास एक सिस्टम होना चाहिए जो आप हमेशा घर में डिस्कस करो। मैं अपने बच्चों को ये चीज सिखा रहा हूँ क्योंकि मैंने अपनी लाइफ में देखा कि पैसे की कमी हो तो कोई भी आपकी इज्जत नहीं करता, ठीक है। आपकी मुट्ठी गर्म हो, आपके मुट्ठी में ताकत हो तो लोग आपकी रिस्पेक्ट करते हैं और आपसे हमेशा प्यार करते हैं। तो अगर आपको प्यार और रिस्पेक्ट भी चाहिए ना, पैसा तो चाहिए। कितने लोग मानते हैं कि एक्चुअली आपको अगर रिस्पेक्ट चाहिए, प्यार चाहिए तो पैसा होना चाहिए, बिना पैसे का तो कोई भी प्यार नहीं करता। यस और no in the chat box लिखिएगा, लिखिए।
इसीलिए मैंने परंपरा बनाई है कि मैं अपने बच्चों के साथ I discuss money with them. पैसे को बारे में जानो, पैसे को सेव कैसे करना, पैसे को कैसे बढ़ाना, पैसे को कैसे आप wealth में क्रिएट करना, कैसे आप अमीर बनो, क्यों नहीं बात करें, ठीक है। तो बात करना चाहिए और आपको अपने मनी से भी ऐसे बात करनी चाहिए। तो आप आराम से बैठे, लंबी गहरी सांस लेकर, ठीक है, राइट। सो आपने अभी सभी लोग आराम से बैठे। अब हम अपने जीवन में क्या बढ़ाना चाह रहे हैं? पैसे को बढ़ाना चाह रहे हैं। उसके लिए क्या करना पड़ेगा? मनी के साथ आपको एक इमोशनल कनेक्ट बनाना पड़ेगा, एक स्पिरिचुअल कनेक्ट बनाना पड़ेगा। इसीलिए ये पर्टिकुलर prayer अब हम कर रहे हैं, ठीक है। सो सभी लोग आराम से बैठिए, अपने जीवन में प्रॉस्पेरिटी लाने के लिए, बहुत सारा पैसा अट्रैक्ट करने के लिए आँख बंद कीजिए, हाथ जोड़ लीजिए, मनी के साथ बातचीत शुरू कीजिए, बोलिए, बोलना शुरू करें। Dear money, I am sorry, please forgive me, thank you, I love you. Dear money, I am sorry, please forgive me, thank you, I love you. Dear money, I am sorry, please forgive me, thank you, I love you. Dear money, I am sorry, please forgive me, thank you, I love you. Dear money, I am sorry, please forgive me, thank you, I love you. Dear money, I am sorry, please forgive me, thank you, I love you. Dear money, I am sorry, please forgive me, thank you, I love you. Dear money, I am sorry, please forgive me, thank you, I love you. आँख खोलें एंड वापस आइए। कुल मिला के जो मैं यहाँ आपको समझाना चाह रहा था, ये जो prayer है जिसको Ho'oponopono prayer है, इससे हम अपने बॉडी में जो भी बीमारी है उससे बात करते हुए ये पर्टिकुलर फोर फ्रेज में फोर डिफरेंट, अ, इमोशन के साथ जब हम उसे करते हैं, रिपीट करते हैं, तो इससे भी हीलिंग होती है। So this is also a part of a kind of a healing, okay, and it heals also. इससे आप अपनी रिलेशनशिप को भी बेटर बना सकते हो, इससे आप अपने लाइफ में फाइनेंशियल ब्लॉकेजेस को दूर कर सकते हो। इसीलिए इसकी इंपॉर्टेंस को समझते हुए मैंने आरएमपी में इसको ऑलरेडी इंटीग्रेटेड किया हुआ है। तो इसका मतलब ये, ये नहीं कि आपको यही करना है, बट ये भी अगर टाइम मिलता है अलग से कर लो। फोर फ्रेजेस को लेकर स्पेशली आप उस चीज को एड्रेस करते हुए दो चार पांच मिनट आप कर सकते हो और करके देखना। जब हम आज क्लास कर ही चुके हैं तो कोशिश करें कि फाइव मिनट्स इस चीज पर डेडिकेट करो, ओके। अपना एक डायरी बनाओ जिसमें आप ये फोर फ्रेजेस लिखो और जिसको भी एड्रेस करना है वो फोर फ्रेजेस तो कॉमन है, और जिसको एड्रेस करना है उसको डियर बोल के हम एड्रेस करेंगे एंड पूरा इस प्रोसेस को एक मिनट से लेकर पांच मिनट का हम कर सकते हैं। कोशिश करें कि अगले थर्टी डेज़ तक इसको करें। जो लोग अभी शुरू कर ही रहे हैं मेरे साथ तो वो लोग तो थर्टी डेज़ करें, और जो लोग पुराने हैं वो लोग भी थर्टी डेज़ तक एक पर्टिकुलर चीज को एड्रेस करते हुए करें और मुझे बताएँ, इस पर्टिकुलर वीडियो जो रिकॉर्डिंग है इसकी वीडियो के रिकॉर्डिंग के नीचे बताएँ कि सर मैंने ये Ho'oponopono किया और इस पर्टिकुलर चीज के लिए किया, इसमें मुझे ऐसे ऐसे है ना डिफरेंस पता चला, ये ये चीजें इंप्रूव हुआ और ऐसे करके बेटर हुआ, कोई प्रॉब्लम है, कोई दर्द है, कोई बीमारी वो भी ठीक हुआ। सिर्फ Ho'oponopono की बात कर रहा हूँ, ठीक है। आप इस चीज को किसी अपने फैमिली मेंबर को भी बता सकते हो, सिखा सकते हो, ये वीडियो दिखा के कि ऐसे करके करना है, क्योंकि अगर उनको रेकी नहीं पता, दूसरी टेक्निक नहीं प्रैक्टिस कर रहे हैं, तो उनको नहीं पता होगा कि हीलिंग कैसे करनी है। तो सिर्फ ये प्रैक्टिस कराइए थर्टी डेज तक, ओके। अगर आपने Water Charging सीखा हुआ है तो Water Charging भी उनको दे दीजिए और उसी prayer के साथ में अफर्मेशन करके वाटर चार्ज करके उसको भी पिएंगे तो और ज्यादा लाभ मिलेगा। So Ho'oponopono and Water Charging को कंबाइन करके एक अच्छी एक हीलिंग you know energy create कर सकते हैं और लाइफ में पॉजिटिविटी आ सकता है। और जो लोग ऑलरेडी आरएमपी कर रहे हैं, चिंता करने की जरूरत नहीं, इसको मैंने पहले से ही इंटीग्रेट किया हुआ है, आप लोग ऑलरेडी प्रैक्टिस कर रहे हो। जब आप कहते हो कि सिर्फ आज के लिए मैं माफ कर दूंगा, क्षमा कर दूंगा, तो वो फॉरगिवनेस है, ठीक है। और जब आप रात को सोने से पहले पांच चीजों के लिए थैंक यू लिखते हैं तो वो ग्रेटिट्यूड है। और love यू तो है ही, आप अपने आप से प्यार कर रहे हो, दूसरों से प्यार कर रहे हो, रिश्ते अच्छे हो रहे हैं, क्या चाहिए। तो मैंने ऑलरेडी इंटीग्रेट किया है, बट अलग तरीके से आपको एग्जैक्टली Ho'oponopono कह के मैंने समझाया। आई होप कि इसे आप अपनी लाइफ में इंटीग्रेट करेंगे। और जो लोग non reiki non RMP person हैं, आपके रिलेटिव्स, आपके दोस्त, आपके जिम्मे, जो भी आपके जान पहचान वाले हैं, उनको इस वीडियो के रिकॉर्डिंग फॉरवर्ड कर देना कि पूरन सर ने ऐसे करवाया, करके देखो। कितने दिन करना है? थर्टी डेज करके देखो, फायदा होता है, जिंदगी भर करो, क्या दिक्कत है, पांच ही मिनट लगते हैं, करके देख लो, ठीक है। और जिसको बहुत जल्दी रिटर्न चाहिए वो तो इसे दीवाने की तरह कर सकते हैं, दिन भर काम करते हुए, खाना पकाते हुए, ऑफिस में जाते आते, इधर उधर, कुछ और मत सोचो, आप सिर्फ यही करो। चाहे तो इसको अपनी आवाज में रिकॉर्ड कर लो, हमारे पास फोन है, फोन में रिकॉर्ड कर लो, dear body, dear mind, dear husband, dear wife, dear money बोल के अपना एक पर्टिकुलर चीज रिकॉर्ड कर लो, कान में लगाओ, वही सुनो, आते जाते सुनो, खाना पकाते सुनो, ऑफिस में बैठे हुए सुनो, या फिर आप you know जब आप वॉकिंग कर रहे हो सुबह शाम उसमें सुन सकते हो। क्या होगा, आपके सबकॉन्शियस माइंड में ये जाएगा और ये आपके लिए काम करेगा। तो आप रिकॉर्ड करके इसे बार बार रिपीटेडली सुन सकते हैं। और इस चीज को रात को सोने से पहले कान में लगाकर सो जाते हैं तो सारी रात आपकी हीलिंग हो सकती है। ये मैं आपको एक टिप्स दे रहा हूं, ऐसे करके कर सकते हैं। तो रिकॉर्ड कर लो अच्छी आवाज में, जैसे मैंने बोला, आराम से प्यार से बोलो और उसको रिकॉर्ड कर लो और उसको कान में लगाओ और उसको रिपीट मोड में लगाकर सो जाओ।
रात भर आपका काम होगा, ऐसा किया जा सकता है। बाकी मेरी तरफ से आप सब लोगों को शुभकामनाएं। आई होप एंड बिलीव कि आपके जीवन में सुख, शांति, स्वास्थ्य, समृद्धि आएगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो इसे लाइक एंड शेयर कीजिएगा, और अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। मैं आपको अगले हफ्ते मिलता हूँ। Bye bye, take care, thank you so much, keep healing, keep smiling and Reiki bless you. Thank you so much.